Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज के सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप Netmask टूल का यूज कर सकते हैं। सो बेसिकली पिछली वीडियोस में आपने देखा कि कैसे रूट एनालिसिस के अंदर नेट डिस्कवर टूल को यूज कर सकते हैं और रूट एनालिसिस कंसेप्ट को हमने क्लियर किया था। सो बेसिकली Netmask का काम होता है जो भी सब नेट होते हैं उनको निकालना उस IP address या फिर उस राउटर से जो कि हम यूज करते हैं, या फिर अगर कोई वेबसाइट यूज कर रही है तो वहाँ से कैसे उसको निकालते हैं, वो सारी चीज़ें Netmask परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं आखिर सबनेट क्या होता है। तो सबनेट को समझने का सिंपल सा तरीका है, जो भी नेटवर्क होता है उसके अंदर भी जो नेटवर्क होते हैं उसको ही हम सबनेट बोलते हैं। जैसे कि पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया था, अगर आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं या फिर अगर आप कभी किसी कंप्यूटर लैब के अंदर गए हैं तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि एक ही वायर से सारी कंप्यूटर्स कनेक्टेड होती हैं, तो उसी को हम सबनेट बोलते हैं। जो वायर है जहाँ से कनेक्टेड है वो तो मेन नेटवर्क है, बट जैसे जैसे सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं उसको हम सबनेट बोलते हैं, या फिर नेटवर्क के अंदर जो नेटवर्क है उसको बोलते हैं। तो यहाँ पर Netmask का काम क्या होता है कि जो वेबसाइट्स हैं उनके अंदर जो भी सबनेट है उनको निकालना होता है। तो इसको हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इसको यूज करने के लिए आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है और फिर ये ओपन हो जाएगा। और उसके बाद आप यहाँ पर netmask हाइफन एच लगाकर इसके सारे फंक्शंस चेक कर सकते हैं, या फिर जितने भी ऑप्शंस हैं उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। और फिर अब हम इसको सूडो su command देकर रूट एक्सेस दे देते हैं। सो गाइज इसको रूट एक्सेस मिल चुका है और अब हम इसको प्रैक्टिकली चेक कर लेते हैं किसी एक वेबसाइट के ऊपर। तो अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं Netmask और फिर हाइफन। तो आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हाइफन we से वर्जन चेक करता है, हाइफन डी से डिबग, और उसके बाद आपको रिजल्ट किस फॉर्म में चाहिए वो भी आप चूज कर सकते हैं। जैसे कि हाइफन एस के अंदर स्टैंडर्ड फॉर्म है और फिर हाइफन आई के अंदर सिस्को फॉर्म है, या फिर हाइफन आर के अंदर ये आपको जितने रेंजेस हैं वो सारे दिखा देगा। और यहाँ पर आप सारे डॉक्यूमेंटेशन पढ़कर भी आप देख सकते हैं कौन से ऑप्शन किस चीज़ के लिए यूज होती हैं। तो अभी हम यहाँ पर स्टैंडर्ड फॉर्म यूज करते हैं हाइफन एस लगाकर, और फिर यहाँ पर एक वेबसाइट का नेम डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैं डालता हूँ हैकर वन डॉट कॉम, उसके बाद हम इसको इंटर कर देते हैं। तो इसकी स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। अभी इसमें भी थोड़ा बहुत टाइम लगता है, बट don't worry, इसका रिजल्ट आते ही मैं आपको दिखा देता हूँ। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास सभी डिटेल्स आ चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी सबनेट है हैकर वन डॉट कॉम के अंदर वो सारे यहाँ पर शो हो रहे हैं, वो भी स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर। तो अब हम क्या करने वाले हैं, हम दूसरा कमांड डालकर इसको चेक कर लेते हैं कि आखिर सिस्को स्टाइल में कैसे हमको ये लिस्ट शो होता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पर कमांड डालता हूँ Netmask और फिर हाइफन आई और उसके बाद हैकर वन डॉट कॉम और फिर हम इसको एंटर कर देते हैं। तो इसको भी हम वेट कर लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिस्को स्टाइल एड्रेस लिस्ट में ये शो हो चुका है। तो अब हम क्या करने वाले हैं कि इसके अंदर हम चेक कर लेते हैं जो आर ऑप्शन है या फिर मान लो जो आर रेंज है वो कैसे यूज करते हैं उसको भी हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं। तो यहाँ पर अब मैं टाइप करने वाला हूँ netmask और फिर हाइफन आर और उसके बाद hacker one dot com. So guys यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास रेंज भी आ चुका है और इसके अंदर जितने भी subnets हैं वो भी ये शो कर रहा है। तो इन सारे ऑप्शंस को आप एक एक करके चेक कर सकते हैं या फिर इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसके बाद इसका यूज करके जो भी वेबसाइट्स हैं उनके अंदर जितने भी subnets हैं उनको फाइंड कर सकते हैं और अपने हिसाब से इसको स्कैनिंग में यूज कर सकते हैं। और इसी तरह से आप यहाँ पर डोमेन नाम ना डालकर यहाँ पर आप IP address से भी चेक कर सकते हैं, IP address से भी स्कैनिंग कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है कि इस टूल को आपको डिफरेंट वेबसाइट पर प्रैक्टिस करना है और फिर इसमें जितने भी रिजल्ट आते हैं उस पर डिटेल्ड फॉरेंसिक करना है और फिर जितने भी डिटेल्स आपको मिलते हैं उसको आपको कलेक्ट करके इंफॉर्मेशन गैदर करना है। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप netmask टूल का यूज करके subnets को फाइंड कर सकते हैं। और अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ नए टूल्स को कैसे यूज करते हैं और कुछ नए तरीके जिसका यूज करके आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग कर सकते हैं। So till then stay safe, stay secure, thank you and happy learning.